लीजिए सुनिए देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास, चंद्रकांता संतति के चौथे भाग के छठवें बयान को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। अब हम किस्से के सिलसिले को मोड़कर दूसरी तरफ़ झुकते हैं और पाठकों को पुण्यधाम काशी में ले चलकर संध्या के समय गंगा किनारे बैठी हुई एक नौजवान औरत की अवस्था पर ध्यान दिलाते हैं। सूर्य भगवान अस्त हो चुके हैं। चारों तरफ़ अंधेरी घिरी आती है। गंगा जी शांत भाव से धीरे धीरे बह रही हैं। आसमान पर छोटे छोटे बादल के टुकड़े पूरब की तरफ़ से चले आकर पश्चिम की तरफ़ इकट्ठे हो रहे हैं। गंगा के किनारे ही पर एक नौजवान औरत, जिसकी उम्र पंद्रह वर्ष से ज़्यादा न होगी, हथेली पर गाल रखे जल की तरफ़ देखती ना मालूम क्या सोच रही है। इसमें कोई शक नहीं कि ये औरत नख शिक्ष दुरुस्त और खूबसूरत है, मगर रंग इसका सांवला है तो भी इसकी खूबसूरती और नजाकत में किसी तरह का बट्टा नहीं लगता। थोड़ी थोड़ी देर पर ये औरत सिर उठाकर चारों तरफ़ देखती और फिर उसी तरह हथेली पर गाल रखकर कुछ सोचने लग जाती है। इसके सामने ही गंगा जी में एक छोटा सा बजड़ा खड़ा है, जिस पर चार पाँच आदमी दिखाई दे रहे हैं और कुछ सफ़र का सामान और दो चार हरबे भी मौजूद हैं। थोड़ी देर में अंधेरा हो जाने पर वो औरत उठी, साथ ही बजड़े पर से दो सिपाही उतर आए और उसे सहारा देकर बजड़े पर ले गए। वो छत पर जा बैठी और किनारे की तरफ़ इस तरह देखने लगी जैसे किसी के आने की राह देख रही हो। बेशक ऐसा ही था, क्योंकि उसी समय हाथ में गठरी लटकाए एक आदमी आया जिसे देखते ही दो मल्लाह किनारे पर उतर आए। एक ने उसके हाथ से गठरी लेकर बजड़े की छत पर पहुँचा दिया और दूसरे ने उस आदमी को हाथ का हल्का सहारा देकर बजड़े पर चढ़ा दिया। वो भी छत पर उस औरत के सामने खड़ा हो गया और तब इशारे से पूछा कि अब क्या हुक्म होता है। जिसके जवाब में इशारे ही से उस औरत ने गंगा के उस पार की तरफ़ चलने को कहा। उस आदमी ने जो अभी आया था मांझियों को पुकार कर कहा कि बजड़ा उस पार ले चलो। इसके बाद अभी आए हुए आदमी और उस औरत में दो चार बातें इशारे में हुई, जिसे हम कुछ नहीं समझे। हाँ, इतना मालूम हो गया कि ये औरत गूँगी और बहरी है। मुँह से कुछ नहीं बोल सकती और न कान से कुछ सुन सकती है। बजड़ा किनारे से खोला गया और पार की तरफ़ चला।
चार मांझी डाणे लगाने लगे। वो औरत छत से उतरकर नीचे चली गई और मर्द भी अपनी गठरी जो लाया था लेकर छत से नीचे उतर आया। बजड़े में नीचे दो कोठरियाँ थीं। एक में सुंदर सफेद फर्श बिछा हुआ था और दूसरी में एक चारपाई बिछी और कुछ असबाब पड़ा हुआ था। ये औरत हाथ से कुछ इशारा करके फर्श पर बैठ गई और मर्द ने एक पटिया लकड़ी की और छोटी सी टुकड़ी खड़िए की उसके सामने रख दी और आप भी बैठ गया और दोनों में बातचीत होने लगी, मगर उसी लकड़ी की पटिया पर खड़िया से लिखकर। अब उन दोनों में जो बातचीत हुई हम नीचे लिखते हैं, परंतु पाठक समझ रखें कि कुल बातचीत लिखकर हुई। पहले उस औरत ने गठरी खोली और देखने लगी कि उसमें क्या है। पीतल का एक कलमदान निकला जिसे उस औरत ने खोला। पांच सात चिट्ठियां और पुर्जे निकले जिन्हें पढ़कर उसी तरह रख दिया और दूसरी चीजें देखने लगी। दो चार तरह के रूमाल और कुछ पुराने सिक्के देखने के बाद टीन का एक बड़ा सा डिब्बा खोला जिसके अंदर कोई ताज्जुब की चीज थी। डिब्बा खोलने के बाद पहले कुछ कपड़ा हटाया जो बैठन की तौर पर लगा हुआ था। इसके बाद झांक कर उस चीज को देखा जो उस डिब्बे के अंदर थी। न मालूम उस डिब्बे में क्या चीज थी कि जिसे देखते ही उस औरत की अवस्था बिल्कुल बदल गई। झांक के देखते ही वो हिचकी और पीछे की तरफ हट गई। पसीने से तर हो गई और बदन कांपने लगा। चेहरे पर हवाई उड़ने लगी और आंखें बंद हो गईं। उस आदमी ने फुर्ती से बैठन का कपड़ा डाल दिया और उस डिब्बे को उसी तरह बंद कर उस औरत के सामने से हटा लिया। उसी समय बजड़े के बाहर से एक आवाज आई, नानक जी। नानक प्रसाद उसी आदमी का नाम था जो गठरी लाया था। उसका कद न लंबा न बहुत नाटा था। बदन मोटा, रंग गोरा और ऊपर के दांत कुछ खुड़बुड़े से थे। आवाज सुनते ही वो आदमी उठा और बाहर आया। मल्लाहों ने डांड लगाना बंद कर दिया था और तीन सिपाही मुस्तैद दरवाजे पर खड़े थे। नानक एक सिपाही से, क्या है? सिपाही पार की तरफ इशारा करके, मुझे मालूम होता है कि उस पार बहुत से आदमी खड़े हैं। देखिए, कभी कभी बादल हट जाने से जब चंद्रमा की रोशनी पड़ती है तो साफ मालूम होता है कि वे लोग भी बहाव की तरफ हटे ही जाते हैं जिधर हमारा बजड़ा जा रहा है। नानक गौर से देखकर, हां ठीक तो है। सिपाही, क्या ठिकाना, शायद हमारे दुश्मन ही हो। नानक, कोई ताज्जुब नहीं। अच्छा तुम नाव को बहाव की तरफ जाने दो, पार मत चलो।
इतना कहकर नानक प्रसाद अंदर गया। तब तक औरत के भी हवास ठीक हो गए थे और वो उस टीन के डिब्बे की तरफ जो इस समय बंद था बड़े गौर से देख रही थी। नानक को देखकर उसने इशारे से पूछा, क्या है? इसके जवाब में नानक ने लकड़ी की पटिया पर खड़िया से लिखकर दिखाया कि पार की तरफ बहुत से आदमी दिखाई पड़ते हैं, कौन ठिकाना शायद हमारे दुश्मन हो। औरत लिखकर, बजड़े को बहाव की तरफ जाने दो, सिपाहियों को कहो बंदूक लेकर तैयार रहें, अगर कोई जल में तैर कर यहां आता हुआ दिखाई पड़े तो बेशक गोली मार दे। नानक, बहुत अच्छा। नानक फिर बाहर आया और सिपाहियों को हुक्म सुनाकर भीतर चला गया। उस औरत ने अपने आंचल से एक ताली खोलकर नानक के हाथ में दी और इशारे से कहा कि इस टीन के डिब्बे को हमारे संदूक में रख दो। नानक ने वैसा ही किया। दूसरी कोठरी में जिसमें पलंग बिछा हुआ था और कुछ असबाब और संदूक रखा हुआ था, गया और उसी ताली से एक संदूक खोलकर वो टीन का डिब्बा रख दिया और उसी तरह ताली बंद कर ताली उस औरत के हवाले की। उसी समय बाहर से बंदूक की आवाज आई। नानक ने तुरंत बाहर आकर पूछा, क्या है? सिपाही, देखिए कई आदमी तैरकर इधर आ रहे हैं। दूसरा, मगर बंदूक की आवाज पाकर अब लौट चले। नानक फिर अंदर गया और बाहर का हाल पटिया पर लिखकर औरत को समझाया। वो भी उठ खड़ी हुई और बाहर आकर पार की तरफ देखने लगी। घंटा भर यों ही गुजर गया और अब वे आदमी जो पार दिखाई दे रहे थे या तैरकर इस बजड़े की तरफ आ रहे थे कहीं चले गए, दिखाई नहीं देते। नानक प्रसाद को साथ आने का इशारा करके वो औरत फिर बजड़े के अंदर चली गई और पीछे नानक भी गया। उस गठरी में जो जो चीजें थीं वो गूंगी औरत देखने लगी। तीन चार बेशकीमती मर्दाने कपड़ों के सिवाय और उस गठरी में कुछ भी न था। गठरी बांधकर एक किनारे रख दी गई और पटिया पर लिख लिख कर दोनों में बातचीत होने लगी। औरत, कलमदान में जो चिट्ठियां हैं वे तुमने कहां से पाई? नानक, उसी कलमदान में थी। औरत, और वो कलमदान कहां पर था? नानक, उसकी चारपाई के नीचे पड़ा हुआ था। घर में सन्नाटा था और कोई दिखाई न पड़ा। जो कुछ जल्दी में पाया ले आया। औरत, खैर कोई हर्ज नहीं, हमें केवल उस टीन के डिब्बे से मतलब था। ये कलमदान मिल गया तो इन चिट्ठी पुर्जों से भी बहुत काम चलेगा। इसके अलावे और कई बातें हुईं जिसके लिखने की यहां कोई जरूरत नहीं। पहर रात से ज्यादा जा चुकी थी जब वो औरत वहां से उठी और शमादान जो जल रहा था बुझा अपनी चारपाई पर जाकर लेट रही। नानक भी एक किनारे फर्श पर सो रहा और रात भर नाव बेखटके चली गई। कोई बात ऐसी नहीं हुई जो लिखने योग्य हो।
जब थोड़ी रात बाकी रही, वो औरत अपनी चारपाई से उठी और खिड़की से बाहर झांक कर देखने लगी। इस समय आसमान बिल्कुल साफ था। चंद्रमा के साथ ही तारे भी समय अनुसार अपनी चमक दिखा रहे थे और दो तीन खिड़कियों की राह इस बजड़े के अंदर भी चांदनी आ रही थी। बल्कि जिस चारपाई पर वो औरत सोई हुई थी, चंद्रमा की रोशनी अच्छी तरह पड़ रही थी। वो औरत धीरे से चारपाई के नीचे उतरी और उस संदूक को खोला जिसमें नानक का लाया हुआ टीन का डिब्बा रखवा दिया था। डिब्बा उसमें से निकालकर चारपाई पर रखा और संदूक बंद करने के बाद दूसरा संदूक खोलकर उसमें से एक मोमबत्ती निकाली और चारपाई पर आकर बैठ रही। मोमबत्ती में से मोम लेकर उसने टीन के डिब्बे की दरारों को अच्छी तरह बंद किया और हर एक जोड़ में मोम लगाया जिससे हवा तक भी उसके अंदर न जा सके। इस काम के बाद वो खिड़की के बाहर गर्दन निकालकर बैठी और किनारे की तरफ देखने लगी। दो मांझी धीरे धीरे डांड खे रहे थे। जब वे थक जाते तो दूसरे दो को उठाकर उसी काम पर लगा देते और आप आराम करते। सबेरा होते होते वो नाव एक ऐसी जगह पहुंची जहां किनारे पर कुछ आबादी थी, बल्कि गंगा के किनारे ही एक ऊंचा शिवालय भी था और उतरकर गंगा जी में स्नान करने के लिए सीढ़ियां भी बनी हुई थीं। औरत ने उस मुकाम को अच्छी तरह देखा और जब वो बजड़ा उस शिवालय के ठीक सामने पहुंचा तब उसने टीन का डिब्बा, जिसमें कोई अद्भुत वस्तु थी और जिसके सुराखों को उसने अच्छी तरह मोम से बंद कर दिया था, जल में फेंक दिया और फिर अपनी चारपाई पर लेट रही। ये हाल किसी दूसरे को मालूम न हुआ। थोड़ी देर में वो आबादी पीछे रह गई और बजड़ा दूर निकल गया। जब अच्छी तरह सवेरा हुआ और सूर्य की लालिमा निकल आई तो उस औरत के हुक्म के मुताबिक बजड़ा एक जंगल के किनारे पहुंचा। उस औरत ने किनारे किनारे चलने का हुक्म दिया। ये किनारा इसी पार का था जिस तरफ काशी पड़ती है या जिस हिस्से से बजड़ा खोलकर सफर शुरू किया गया था। बजड़ा किनारे किनारे जाने लगा और वो औरत किनारे के दरख्तों को बड़े गौर से देखने लगी। जंगल गुंजान और रमणीक था। सुबह के सुहावने समय में तरह तरह के पक्षी बोल रहे थे। हवा के झपेटों के साथ जंगली फूलों की मीठी खुशबू आ रही थी। वो औरत एक खिड़की में सिर रखे जंगल की शोभा देख रही थी। यकायक उसकी निगाह किसी चीज पर पड़ी, जिसे देखती ही वो चौंकी और बाहर आकर बजड़ा रोकने और किनारे लगाने का इशारा करने लगी। बजड़ा किनारे लगाया गया और वो गूंगी औरत अपने सिपाहियों को कुछ इशारा करके नानक को साथ लेकर नीचे उतरी।
घंटे भर तक वो जंगल में घूमती रही। इसी बीच में उसने अपने जरूरी काम और नहाने धोने से छुट्टी पाली और तब बजड़े में आकर कुछ भोजन करने के बाद उसने अपनी मर्दानी सूरत बनाई। चुस्त पायजामा, घुटने के ऊपर तक का अचकन, कमरबंद, सिर से बड़ा सा मुड़ासा बांधा और ढाल तलवार खंजर के अलावे एक छोटी सी पिस्तौल जिसमें गोली भरी हुई थी कमर में छिपा और थोड़ी सी गोली बारूद भी पास रख बजड़े से उतरने के लिए तैयार हुई। नानक ने उसकी ऐसी अवस्था देखी तो सामने अड़कर खड़ा हो गया और इशारे से पूछा कि अब हम क्या करें। इसके जवाब में उस औरत ने पटिया और खड़िया मांगी और लिख लिख कर दोनों में बातचीत होने लगी। औरत, तुम इसी बजड़े पर अपने ठिकाने चले जाओ, मैं तुमसे आ मिलूंगी। नानक, मैं किसी तरह तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकता। तुम खूब जानती हो कि तुम्हारे लिए मैंने कितनी तकलीफें उठाई हैं और नीच से नीच काम करने को तैयार रहा हूं। औरत, तुम्हारा कहना ठीक है, मगर मुझ गूंगी के साथ तुम्हारी जिंदगी खुशी से नहीं बीत सकती। हाँ, तुम्हारी मोहब्बत के बदले मैं तुम्हें अमीर किए देती हूं, जिसके जरिए तुम खूबसूरत से खूबसूरत औरत ढूंढ कर शादी कर सकते हो। नानक, अफसोस, आज तुम इस तरह की नसीहत करने पर उतारू हुई और मेरी सच्ची मोहब्बत का कुछ ख्याल न किया। मुझे धन दौलत की परवाह नहीं और न मुझे तुम्हारी गूंगी होने का रंज है। बस मैं इस बारे में ज्यादा बातचीत नहीं करना चाहता। या तो मुझे कबूल करो या साफ जवाब दो, ताकि मैं इसी जगह तुम्हारे सामने अपनी जान देकर हमेशा के लिए छुट्टी पाऊं। मैं लोगों के मुंह से ये नहीं सुनना चाहता कि राम भोली के साथ तुम्हारी मोहब्बत सच्ची न थी और तुम कुछ न कर सके। राम भोली, गूंगी औरत, अभी मैं अपने कामों से निश्चिंत नहीं हुई। जब आदमी बेफिक्र होता है तो शादी ब्याह और हंसी खुशी की बातें सोचती है, मगर इसमें शक नहीं कि तुम्हारी मोहब्बत सच्ची है और मैं तुम्हारी कद्र करती हूं। नानक, जब तक तुम अपने कामों से छुट्टी नहीं पाती मुझे अपने साथ रखो। मैं हर काम में तुम्हारी मदद करूंगा और जान तक दे देने को तैयार रहूंगा। राम भोली, खैर मैं इस बात को मंजूर करती हूं। सिपाहियों को समझा दो कि बजड़े को ले जाएं और इसमें जो कुछ चीजें हैं अपनी हिफाजत में रखें, क्योंकि वो लोहे का डिब्बा भी जो तुम कल लाए थे मैं इसी नाव में छोड़े जाती हूं। नानक प्रसाद खुशी के मारे ऐंठ गए। बाहर आकर सिपाहियों को बहुत कुछ समझाने बुझाने के बाद आप भी हर तरह से लैस हो बदन पर हरबे लगा साथ चलने को तैयार हो गए। राम भोली और नानक बजड़े के नीचे उतरे। इशारा पाकर मांझियों ने बजड़ा खोल दिया और वो फिर बहाव की तरफ जाने लगा। नानक को साथ लिए हुए राम भोली जंगल में घुसी। थोड़ी ही दूर जाकर वो एक ऐसी जगह पहुंची जहां बहुत सी पगडंडियां थीं। खड़ी होकर चारों तरफ देखने लगी। उसकी निगाह एक कटे हुए साखू के पेड़ पर पड़ी जिसके पत्ते सूख कर गिर चुके थे। वो उस पेड़ के पास जाकर खड़ी हो गई और इस तरह चारों तरफ देखने लगी जैसे कोई निशान ढूंढती हो।
उस जगह की जमीन बहुत पथरीली और ऊंची नीची थी। लगभग पचास गज की दूरी पर एक पत्थर का ढेर नजर आया जो आदमी के हाथ का बनाया हुआ मालूम होता था। वो उस पत्थर के ढेर के पास गई और दम लेने या सुस्ताने के लिए बैठ गई। नानक ने अपना कमरबंद खोला और एक पत्थर की चट्टान झाड़कर उसे बिछा दिया। राम भोली उसी पर जा बैठी और नानक को अपने पास बैठने का इशारा किया। ये दोनों आदमी अभी सुस्ताए भी न थे कि सामने से एक सवार सुर्ख पोशाक पहरे इन्हीं दोनों की तरफ आता हुआ दिखाई पड़ा। पास आने पर मालूम हुआ कि ये एक नौजवान औरत है जो बड़े ठाठ के साथ हरबे लगाए मर्दों की तरह घोड़े पर बैठी बहादुरी का नमूना दिखा रही है। वो राम भोली के पास आकर खड़ी हो गई और उस पर एक भेद वाली नजर डालकर हंसी। राम भोली ने भी उसकी हंसी का जवाब मुस्कुरा कर दिया और कनखियों से नानक की तरफ इशारा किया। उस औरत ने राम भोली को अपने पास बुलाया और जब वो घोड़े के पास जाकर खड़ी हो गई तो आप घोड़े से नीचे उतर पड़ी। कमर से एक छोटा सा बटुआ खोलकर एक चिट्ठी और एक अंगूठी निकाली जिस पर एक सुर्ख नगीना जड़ा हुआ था और राम भोली के हाथ में रख दिया। राम भोली का चेहरा गवाही दे रहा था कि वो इस अंगूठी को पाकर हद से ज्यादा खुश हुई है। राम भोली ने इज्जत देने के ढंग पर उस अंगूठी को सिर से लगाया और इसके बाद अपनी अंगुली में पहन लिया। चिट्ठी कमर में खोंसकर फुर्ती से उस घोड़े पर सवार हो गई और देखते ही देखते जंगल में घुसकर नजरों से गायब हो गई। नानक प्रसाद ये तमाशा देख भौचक सा रह गया। कुछ करते धरते न बन पड़ा। न मुंह से कोई आवाज निकली, न हाथ के इशारे ही से कुछ पूछ सका। पूछता भी तो किससे? राम भोली ने तो नजर उठा के उसकी तरफ देखा तक नहीं। नानक बिल्कुल नहीं जानता था कि ये सुर्ख पोशाक वाली औरत कौन है जो यकायक यहां आ पहुंची और जिसने इशारेबाजी करके राम भोली को अपने घोड़े पर सवार कर भगा दिया। वो औरत नानक के पास आई और हंस के बोली, वो औरत जो तेरे साथ थी मेरे घोड़े पर सवार होकर चली गई, कोई हर्ज नहीं, मगर तू उदास क्यों हो गया? क्या तुझसे और उससे कोई रिश्तेदारी थी? नानक, रिश्तेदारी थी तो नहीं, मगर होने वाली थी। तुमने सब चौपट कर दिया। औरत मुस्कुराकर, क्या उससे शादी करने की धुन समाई थी? नानक, बेशक ऐसा ही था। वो मेरी हो चुकी थी। तुम नहीं जानती कि मैंने उसके लिए कैसी कैसी तकलीफें उठाई। अपने बाप दादे की जमींदारी चौपट की और उसकी गुलामी करने पर तैयार हुआ। औरत बैठकर, किसकी गुलामी? नानक, उसी राम भोली की जो तुम्हारे घोड़े पर सवार होकर चली गई। औरत चौंक कर, क्या नाम लिया, जरा फिर तो कहो।
नानक, राम भोली। औरत हंसकर, <laughs> बहुत ठीक, तू मेरी सखी अर्थात उस औरत को कब से जानता है? नानक कुछ चिढ़कर और मुंह बनाकर, उसे मैं लड़कपन से जानता हूं, मगर तुम्हें सिवाय आज के कभी नहीं देखा। वो तुम्हारी सखी क्यों कर हो सकती है? औरत, तू झूठा बेवकूफ और उल्लू, बल्कि उल्लू का इत्र है। तू मेरी सखी को क्या जाने? जब तू मुझे नहीं जानता तो उसे क्यों कर पहचान सकता है? उस औरत की बातों ने नानक को आपे से बाहर कर दिया। वो एकदम चिढ़ गया और गुस्से में आकर म्यान से तलवार निकालकर बोला, कमबख्त औरत मुझे बेवकूफ बनाती है, जली कटी बातें कहती है और मेरी आंखों में धूल डाला चाहती है। अभी तेरा सिर काट के फेंक देता हूं। औरत हंसकर, शाबाश, क्यों ना हो, आप जवा मर्द जो ठहरे। नानक के मुंह के पास चुटकियां बजाकर, चेत ऐठा सिंह, जरा होश की दवा कर। अब नानक प्रसाद बर्दाश्त न कर सका और ये कहकर कि ले अपने किए का फल भोग, उसने तलवार का वार उस औरत पर किया। औरत ने फुर्ती से अपने को बचा लिया और हाथ बढ़ा नानक की कलाई पकड़ जोर से ऐसा झटका दिया कि तलवार उसके हाथ से निकलकर दूर जा गिरी और नानक आश्चर्य में आकर उसका मुंह देखने लगा। औरत ने हंसकर नानक से कहा, <laughs> बस इसी जवां मर्दी पर मेरी सखी से ब्याह करने का इरादा था, बस जा और हिजड़ों में मिलकर नाच कर। इतना कहकर औरत हट गई और पश्चिम की तरफ रवाना हुई। नानक का क्रोध अभी शांत नहीं हुआ था। उसने अपनी तलवार जो दूर पड़ी हुई थी उठाकर म्यान में रख ली और कुछ सोचता और दांत पीसता हुआ उस औरत के पीछे चला। वो औरत इस बात से भी होशियार थी कि नानक पीछे से आकर धोखे में तलवार न मारे। वो कनखियों से पीछे की तरफ देखती जाती थी। थोड़ी दूर जाने के बाद वो औरत एक कुएं पर पहुंची जिसका संगीन चबूतरा एक पुरसे से कम ऊंचा न था। चारों तरफ चढ़ने के लिए सीढ़ियां बनी हुई थी। कुआं बहुत बड़ा और खूबसूरत था। वो औरत कुएं पर गई और बैठकर धीरे धीरे कुछ गाने लगी। समय दोपहर का था, धूप खूब निकली थी, मगर इस जगह कुएं के चारों तरफ घने पेड़ों की ऐसी छाया थी और ठंडी ठंडी हवा आ रही थी कि नानक की तबीयत खुश हो गई। क्रोध, रंज और बदला लेने का ध्यान बिल्कुल ही जाता रहा। तिस पर उस औरत की सुरीली आवाज ने और भी रंग जमाया। वो उस औरत के सामने जाकर बैठ गया और उसका मुंह देखने लगा। दो ही तीन ताल लेकर वो औरत चुप हो गई और नानक से बोली, अब तू मेरे पीछे पीछे क्यों घूम रहा है? जहां तेरा जी चाहे जा और अपना काम कर, व्यर्थ समय क्यों नष्ट करता है? अब तुझे तेरी राम भोली किसी तरह नहीं मिल सकती, उसका ध्यान अपने दिल से दूर कर दे। नानक, राम भोली झक मारेगी और मेरे पास आवेगी, वो मेरे कब्जे में है। उसकी एक ऐसी चीज मेरे पास है जिसे वो जीते जी कभी नहीं छोड़ सकती। औरत हंसकर, इसमें कोई शक नहीं कि तू पागल है, तेरी बातें सुनने से हंसी आती है। खैर तू जाने तेरा काम जाने, मुझे इससे क्या मतलब। इतना कहकर उस औरत ने कुएं में झांका और पुकार कर कहा, कूपदेव मुझे प्यास लगी है, जरा पानी तो पिलाना।
औरत की बात सुनकर नानक घबराया और जी में सोचने लगा कि अजब औरत है, कुएं पर हुकूमत चलाती है कि मुझे पानी पिला। ये औरत मुझे पागल कहती है, मगर मैं इसी को पागल समझता हूं। भला कुआं इसे क्यों कर पानी पिलावेगा? जो हो, मगर ये औरत खूबसूरत है और इसका गाना भी बहुत ही उम्दा है। नानक इन बातों को सोच ही रहा था कि कोई चीज देखकर चौंक पड़ा, बल्कि घबराकर उठ खड़ा हुआ और कांपते हुए तथा डरी हुई सूरत से कुएं की तरफ देखने लगा। वो एक हाथ था जो चांदी के कटोरे में साफ और ठंडा जल लिए हुए कुएं के अंदर से निकला और इसी को देखकर नानक घबरा गया था। वो हाथ किनारे आया, उस औरत ने कटोरा ले लिया और जल पीने के बाद कटोरा उसी हाथ पर रख दिया। हाथ कुएं के अंदर चला गया और वो औरत फिर उसी तरह गाने लगी। नानक ने अपने जी में कहा, नहीं नहीं, ये औरत पागल नहीं, बल्कि मैं ही पागल हूं, क्योंकि इसे अभी तक न पहचान सका। बेशक ये कोई गंधर्व या अप्सरा है, नहीं नहीं देवनी है जो रूप बदल कर आई है। तभी तो इसके बदन में इतनी ताकत है कि मेरी कलाई पकड़ और झटका देकर इसने तलवार गिरा दी। मगर राम भोली से इसका परिचय कहाँ हुआ। गाते गाते एकाएक वो औरत उठ खड़ी हुई और बड़े जोर से चिल्लाकर उसी कुएं में कूद पड़ी। अभी आप सुन रहे थे देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता संतति के चौथे भाग के छठवें बयान को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।